हेलो व्यूअर्स, हम पढ़ रहे हैं कक्षा 10वीं गणित की प्रश्नावली 2.2 का प्रश्न नंबर दूसरा। तो यहाँ प्रश्न दे रखा है, एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यकों के योग तथा गुणनफल क्रमशः दी गई संख्याएं हैं। तो यहाँ शून्यकों के योग और गुणनफल हमें दे रखे हैं और हमें द्विघात बहुपद ज्ञात करना है। तो हम लिखेंगे हल, माना कि द्विघात बहुपद ए एक्स की घात दो धन बी एक्स धन सी के रूप में है तथा जिसके शून्यक अल्फा व बीटा है। तो अल्फा और बीटा हमने पहले प्रश्न नंबर एक में भी पढ़े थे कि शून्यकों को अल्फा और बीटा के रूप में प्रदर्शित करते हैं और जो बहुपद होता है द्विघात बहुपद उसका आदर्श रूप है ए एक्स की घात दो धन बी एक्स धन सी। अब यहाँ पर प्रश्न में हमें शून्यकों के योग और गुणनफल दे रखे हैं और उससे हमें द्विघात बहुपद ज्ञात करना है। तो यहाँ शून्यकों का योग सबसे पहले हम करेंगे शून्यकों का योग, क्योंकि उसका सूत्र हमने पिछले सवाल में भी लिखा था। तो शून्यकों का योग अल्फा धन बीटा बराबर होता है ऋण बी बटा ए। तो यहाँ पे अल्फा धन बीटा मतलब शून्यकों का योग दे रखा है एक बटा चार, तो हम यहाँ लिख देंगे एक बटा चार बराबर ऋण बी बटा ए। तो यहाँ पे बी का मान ये है और ए का मान ये आ गया, तो यहाँ लिख देंगे हम यहाँ बी बराबर ऋण एक, क्योंकि बी ऋण में था तो बी का मान निकालेंगे तो यहाँ ऋण का एक आएगा। इसके बाद है ए बराबर चार, ठीक है। तो यहाँ पर बी और ए के मान आ गए हैं और इसी प्रकार हमें शून्यकों का गुणनफल भी दे रखा, तो हम यहाँ लिखेंगे शून्यकों का गुणनफल अल्फा गुणा बीटा बराबर होता सी बटा ए के। तो यहाँ अल्फा गुणा बीटा का मान हमें दे रखा ऋण एक, ठीक है, शून्यकों का गुणनफल दे रखा ऋण का एक, तो हम यहाँ लिख देंगे ऋण एक, इसके बटे कुछ नहीं मतलब एक लिख देंगे बराबर सी बटा ए। तो यहाँ पे सी का मान हो जाएगा ऋण का एक और ए का मान चार हो जाएगा, लेकिन ऊपर जो हमने करा था तो यहाँ ए का मान तो चार आया था, ठीक है, क्योंकि यह जो सूत्र है इसमें भी ए है, ऋण बी बटा ए में भी ए का मान निकलेगा और सी बटा ए में भी ए का मान निकलेगा। तो यहाँ हमने पहले ए का मान चार निकाल लिया है, यहाँ पर चार आया है, तो हम यहाँ कोशिश करेंगे कि यहाँ पे भी ए का मान चार आ जाए। तो ए का मान चार निकालने के लिए हम ये जो संख्या है ये वाली, इसमें ऊपर और नीचे दोनों तरफ यदि चार का गुणा कर दे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि चार से चार कट जाता है। तो हम यहाँ कर देंगे चार बटा चार का गुणा ऋण एक बटा एक में और बराबर सी बटा ए है। तो यहाँ पे चार का गुणा ऋण एक में करा तो ऋण का चार बटा चार का एक में करेंगे तो चार बराबर सी बटा ए। तो यहाँ पर सी का मान तो ऋण चार आ गया और ए का चार आ गया, क्योंकि हमें ए का मान चार ही चाहिए था। तो यहाँ पर हम लिख देंगे यहाँ, यहाँ सी बराबर ऋण चार, ए बराबर चार। तो इस प्रकार हमें ए, बी और सी मिल गए हैं। तो हम लिख देंगे इस प्रकार ए बराबर चार, बी बराबर ऋण एक, सी बराबर ऋण के चार। अब जो बहुपद है, अतः बहुपद बराबर, ठीक है, बहुपद किस रूप में था, ए एक्स की घात दो धन बी एक्स धन सी, और यहाँ पर ए बी और सी के मान रख देंगे हम। तो ए का मान चार है तो चार एक्स की घात दो, उसके बाद बी का मान ऋण एक है तो यहाँ पर ऋण एक है तो एक लिखने की आवश्यकता नहीं, हम सीधा एक्स लिख देंगे। ठीक है, ऋण एक से मतलब ऋण एक एक से ही होता है। और उसके बाद सी का मान ऋण के चार है तो यहाँ पे ऋण का चार आएगा। और यह बहुपद हमें मिला है चार एक्स की घात दो ऋण एक्स ऋण चार। ठीक है, और यही इसका उत्तर होगा। यह बहुपद हमने निकाल लिया है तो हम आंसर लिखेंगे चार एक्स की घात दो ऋण एक्स ऋण चार। ठीक है, बहुपद हमें निकालना था वह हमने निकाल लिया है। बहुत ही आसान प्रश्न है। हमें शून्यकों का योग और शून्यकों का गुणनफल का सूत्र लगाकर इसको हल कर लेना है और इससे ए, बी और सी निकाल लेना है और उसके बाद हम बहुपद निकाल लेंगे ए, बी और सी के मान रख के। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा 10वीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।